सहिंता अध्याय बारा ये पर्मेशर बचा ले क्योंकि एक विभक्त नहीं रहा मनुश्यों में से विश्वास योग्य लोग मर मिटे हैं पर तेक मनुश अपने पडोसी से शूठी बाते करता है वे चापलूसी के ओठो से दो रंगी बाते करते हैं प्रभू सब चापलूस ओठो को और उस जीब को जिस से बड़ा बोल निकलता है काट डालेगा वे कहते हैं हम अपनी जीब ही से जीतेंगे हमारे ओठ हमारे ही वस में हैं हमारा प्रभू कौन है दिन लोगों के लुट जाने और दरीदर के कहारने की कारण परमिशर कहता है अब मैं उठूंगा जिस पर वे फुकारते हैं उसे मैं चैन विश्राम दूंगा परमिशर का वचन पोद्र है उस चांदी की समान जो भठिस में मिट्टी पर ताई गई और साथ बार निर्मल की गई हो तू ही हे परमिशर उनकी रक्षा करेगा उनको इस काल के लोगों से सरवदा के लिए बचाए रखेगा जब मनुश्यों में निश्पन का आदर होता है तब दुष्ट लोग चारो और अकड़ते फिरते हैं आमीन